शाम के चार बज चुके हैं और मेरे इवनिंग के पावर आवर्स स्टार्ट हो चुके हैं। आधा घंटा की पावर नैप लेने के बाद मैं यहाँ पर बिल्कुल रेडी हूँ इवनिंग पावर आवर्स के लिए। Welcome friend to change life with Rachana. दोस्तों, आज मैं आपके साथ अपना इवनिंग का EVENING routine शेयर करने वाली हूँ, जो कि स्टार्ट होता है मेरा DITOX water के साथ। सबसे पहले उठकर मैं बनाती हूँ DITOX water. तो उसके लिए यहाँ पर मैंने कुछ खीरे के स्लाइस लिए हैं, कुछ लेमन स्लाइस लिए हैं और यहाँ पर मैंने मिंट की लीव्स ली हैं। तो एक बॉटल में मैं जो ककम्बर की स्लाइस होती हैं, मिंट एंड लेमन की स्लाइस डाल रही हूँ और दूसरा वाला जो है उसमें मैं कुछ अनार के दानों को क्रश करके वो डालूँगी। तो यहाँ पर मैं दो बॉटल बना रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा होता है आपकी हेल्थ के लिए। समर्स चल रहे हैं, पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, थोड़ी थोड़ी देर में हम लोग पानी पीते हैं। अगर इस तरीके का हम DITOX water पीते हैं तो ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही रिफ़्रेश करता है हमारी बॉडी को। तो मैं भी यही चाहती हूँ कि आप लोग भी इस तरीके का DITOX water बनाएं। ये मेरा सेल्फ DIY है और इस तरीके का पानी बहुत ही अच्छा होता है। अब देखिए फोर थर्टी हो चुके हैं। अब मैं अपने दोनों बच्चों को उठाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने दोनों बच्चों को उठाया और सबसे पहले मैंने उनके बालों को बनाया है। यहाँ पर बच यहाँ पर इस समय सभी जानते हैं कि काफ़ी पेंडेमिक टाइम चल रहा है। ज़रूरी होता है कि आप अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें, उनको बिज़ी रखें। तो मैं यही करती हूँ, अपने बच्चों को सुबह से शाम तक किसी ना किसी चीज़ में मैं उनको बिज़ी रखती हूँ। यही रूटीन मैं आपके साथ आप आज शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले मैं उनको उठाकर यहाँ पर मैंने उनको DITOX water दिया है और ये वाटर मैं भी पी रही हूँ क्योंकि एंटी एजिंग भी होता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर बच्चों को स्टडी के लिए बैठाया, जो उनका होमवर्क होता है, उनकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, वो होमवर्क करती है और यहाँ मैं उनकी होमवर्क करने में हेल्प भी करती हूँ। जो भी उनकी प्रॉब्लम्स होती है वो मैं सॉल्व करती हूँ और उनकी स्टडी में मैं हेल्प करती हूँ। स्टडी के बाद मैं उनको देती हूँ सीजनल फ्रूट, जो भी चलता है सीज़न का, जैसे कि अभी समर्स है तो मस्क मेलन, वाटर मेलन, और अभी मैं यहाँ को यहाँ इनको जो है ये जामुन ऑफ़र कर रही हूँ। तो इस समय बच्चे थोड़ा टीवी में कार्टून देखते हैं और यहाँ पर ये फ्रूट्स भी खा लेते हैं। ज़रूरी होता है कि आप उनकी हेल्थ का भी अच्छा ख्याल रखते हैं क्योंकि आपके ग्रोइंग बच्चे हैं तो उनके लिए आप हेल्दी चीज़ें दें। यहाँ पर उनके लिए मैं एक हेल्दी स्नैक की प्रिपरेशन कर रही हूँ। यहाँ पर मैं पैनकेक बनाने वाली हूँ आज। तो उसके लिए मैंने होल व्हीट फ्लोर लिया है, उसमें मैंने वन फोर्थ टी स्पून मैंने बेकिंग सोडा एंड यहाँ पर नट्स डाले हैं और गुड़ भिगोकर उसका मैंने रस डाला है यहाँ पर, और दूध मैंने उबालने के लिए रख दिया है। और अब हम लोग आ गए हैं टेरेस पर। यहाँ पर मैं बच्चों को आ, साइकिल साइकिलिंग के लिए एनकरेज करती हूँ और मैं यहाँ पर पौधों को पानी डाल देती हूँ।
हाफ़ एन आवर के बाद हम लोग नीचे आए हैं और अब मैं बना रही हूँ पैनकेक। बेकिंग सोडा से ये काफ़ी फ्लफ़ी हो जाते हैं और काफ़ी सॉफ्टनेस भी इनमें आ जाती है। यहाँ पर ऑयल भी काफ़ी कम यूज़ होता है और साथ के साथ मैं यहाँ पर बच्चों के लिए मिल्क बना रही हूँ और इसमें मैं जो पतंजलि का पावर वीटा होता है वो मैं इनको यूज़ करती हूँ बच्चों के लिए। यहाँ पर दोनों बच्चों इवनिंग स्नैक जो है इंजॉय कर रहे हैं। ये पैनकेक काफ़ी बच्चों को पसंद भी आता है और उसके बाद अब बारी आती है मेरे चाय की। यहाँ पर मैं अपने लिए मसाला चाय बना रही हूँ, जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। तो मसाला चाय के लिए मैं यहाँ पर लौंग, इलायची, एक काली मिर्च और कुछ अदरक डाला है मैंने और मेरी स्ट्रॉन्ग एंड मसाला चाय जो है बनकर तैयार है। यहाँ पर मैं कुछ देर के लिए रेस्ट करूँगी और यहाँ पर टी इंजॉय करूँगी मैं। और टी इंजॉय करने के बाद अब तैयारी हो रही है यहाँ पर डिनर की। उसके लिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले चावल को सोख करके रखा है और यहाँ पर मेरे हस्बैंड आ चुके हैं, उनके लिए भी इवनिंग स्नैक तैयार है। और अब यहाँ पर मैं छोलों की ग्रेवी तैयार कर रही हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर onion paste and tomato paste को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। और वही रेगुलर के मसाले जो हम हर सब्ज़ी में यूज़ करते हैं, धनिया पाउडर एंड छोले मसाले, हल्दी, ये सभी मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने बनाई है भिंडी। और यहाँ पर मैंने कर लिया है उस क्योंकि अब मैं साथ में रायता भी बनाऊँगी, तो यहाँ पर मैंने बूंदी डाली है इसमें। और साथ में इसमें मसाला पाउडर आता है तो उसका सैचेट मैंने इसको कट करके इस पर डाल दिया है। तो रायता भी हमारा बनकर तैयार है। यहाँ पर मैं कुकर में बना रही हूँ पुलाव। तो मैंने दो टीस्पून यहाँ पर घी लिया है, उसमें मैंने थोड़े खड़े मसाले डाले हैं और यहाँ पर पुलाव के लिए मैंने लिड, कुकर की लिड लगा दी है और अब यहाँ पर मैं तलने लगी हूँ पूड़ियाँ। तो हमारा पुलाव भी बनकर तैयार है और हमारी फैमिली का एक फेवरेट डिनर बिल्कुल रेडी है। आपको ये डिनर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
यहाँ पर डिनर करने के बाद हम लोग आपसे मिलते हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि इस समय पेंडेमिक टाइम है, अपने आप को पॉजिटिव रखिए। घर की पॉजिटिविटी बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि आप खुश रहिए। आप खुश रहेंगे तभी आपकी फैमिली भी खुश रहेगी। यहाँ पर अब डिनर करने के बाद मैं किचन में आ गई हूँ और अब स्टार्ट हो चुकी है नाइट किचन क्लीनिंग। अगर आप पूरा वीडियो देखने चाहते हैं तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर काउंटर टॉप मैंने जो मेरा रेगुलर सॉल्यूशन है उससे मैंने काउंटर टॉप को क्लीन किया है। अब उसके बाद मैं यहाँ पर क्लीन कर रही हूँ अपने बर्तन। बर्तनों को क्लीन करने के बाद मैं उनको वॉश करके एक बास्केट में लगाती हूँ और उसके कुछ टाइम के बाद ही मैं उनको ऊपर अपने आयरन स्टैंड में लगा देती हूँ। तो सभी बर्तनों को मैंने कर लिया है यहाँ पर क्लीन और धीरे धीरे मेरा सारा काम भी हो गया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर फाइनल क्लीनिंग कर दी है, पूरे काउंटर टॉप को मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है एक बार, और सिंक को भी मैंने यहाँ पर अच्छे बढ़िया तरीके से रगड़ रगड़ कर क्लीन कर दिया है और सिंक भी यहाँ पर मेरा बढ़िया तरीके से चमक गया है। तो मेरी हैबिट है कि मैं नाइट में किचन को पूरी तरीके से बढ़िया तरीके से क्लीन करके ही सोती हूँ। तो ये मेरी आपने नाइट किचन क्लीन में देखा भी होगा। तो अगर ये मेरा EVENING TO NIGHT का रूटीन था, यही मेरा रेगुलर का डेली रूटीन है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मेरी नेक्स्ट वीडियो तक bye bye and take care.